आज हम class 8 का chapter, champion women के बारे में पढ़ेंगे this is unit 6 हे, तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं before you read, यहां पर chapter पढ़ने से पहली chapter के बारे में छोटा सा introduction दिया हुआ है किस chapter में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं और यह chapter किस से related है ताकि ये chapter हमारे लिए और भी interesting बन जाए There was a time when the Indian society was dominated by the men एक समय था जब भारती समाज पर पुरुसों का साशन था The time had changed and women are establishing a respectable position in every field लेकिन अब समय change हो चुका है ताइम बदल चुका है और Indian women means भारती महिलाएं अब हर छेतर में अपने लिए एक respectable position को पाने में सफल हो चुकी है Indian sports women are also coming into their own Now they are making India proud by winning medals and titles that had seemed so illusive until recently Indian sports women means भारती महिला खिलाडी अब खुच से खेलों की दुनिया में आगे आ रही है है ना और वो इंडिया को proud feel करा रही है बहुत सारे medals और titles means पदक और उपादिया जीत के जो कि कुछ समय पहले तक बहुत ही मुश्किल काम लगता था है ना मतलब हमारे सोच से बहुत परिथा केवल ऐसा नहीं है कि भारती महिला खिलाडी इन दिनों अधीक संख्या में खेलों में हैं बलकि वो पहले से कहीं जादा अच्छा प्रदर्शन भी कर रही है वे उन यंग गर्ल्स के लिए inspiration means प्रेरना का काम कर रही है जो खेलों से जुड़ना चाहती है है ना जो खेलों की दुनिया में आना चाहती है और अन्य विजेता खिलाडियों के समान successful मतलब सफल होना चाहती है Let's read about few such women तो चलिए हम लोग इसी तरह के कुछ महिलाओं के बारे में इस चाप्टर में पढ़ते हैं The average Indian woman who constantly struggles between the fulfillment of her dreams and the demands of the fundamentalists have slowly but surely started carving out a neck for themselves in society आज average भारती महिलाएं Means आम भारती महिलाएं जो लगतार है ना अपने सपनों को पूरा करने और रुडिवादी लोगों मतलब जो कटरपंती वाले लोग होते हैं ना उनके बीच में वो संघर्स कर रही है ठीके और वो धीरे धीरे ही सहे लेकिन विश्वसनी रूप से अपना एक मुकाम हासिल करने की सुरुआत कर दी है By rising above the age-old conventions, norms and setting aside the life of compromise and sacrifice that they were expected to lead, the Indian female's journey from oblivion to recognition has been a story of determination and courage where she has managed to silence every critic who has dared to question her skills and capabilities वो सदियो पुरानी मान्यताओं से है ना मतलब दक्यानों से सिधान्तों और बंदिसों से उपर उठकर उनका जो compromise and sacrifice है ना जो उनका समझोहते और बलिदान पर अधारी जीवन था जिसको वो आज तक जीती आ रही थी इन सबको side करके है ना और जो लोग उनसे पेच्छा करते थे कि वो कैसे रहे कैसा life जीए हैना किस तरह से वो अपने life को spend करे इन सबको दूर करके हैना इन सबसे परेहट कर जो भारतिये महिलाएं हैं ठीके जो भारतिये नारी हैं उनका एक गुमनामी से मतलब उन्हें कोई नहीं जानता था उनका कोई नाम नहीं था तो अपना एक पहचान बनाने तक का उनका जो सफर था उनका जो यात्रा था ठीके वो determination and courage मतलब डिर्ये निश्चय इवं साहस की ऐसी कहानी है जिसमें उन्होंने हर एक critic का मतलब आलोचक का मुवन करा दिया जिन्होंने उनकी skills and capabilities means योगताओं और चमताओं पर प्रस्न उठाने का साहस किया था मतलब जितने लोग थे जिन्हें ये लगता था कि महिलाए कुछ नहीं कर सकती हैं वो सब अब चुप हो चुके है जैसा कि अभी महिलाओं ने हर छेत्र में अपनी सकती की चाप चोड़ी है तो खेल की दुनिया भी इससे अचूता नहीं है मतलब खेल की दुनिया भी इससे अलग नहीं है एक समय था जब भारती खेल पड़ती भाएं केवल पुरूस पड़ती हो गिता तक ही सिमित था लेकिन जो भारती महिला आए थी जो भारती महिला खिलाडी थी एवन एक चैलेंजर भी नहीं थी मतलब समान जनब शुनौती देने लाइक भी नहीं थी लेकिन वही आज के समय पे मेरी कॉम और साइना नहवाल उतनी ही परतिष्ठा प्राप्त कर रही हैं जितना मस दुआनी और अन्य खिलाडियों ने किया है तो चलिए हम लोग चैप्टर पढ़ते हैं और जानते हैं कि कैसे इन महिलाओं ने अपनी अचीब्मेंट से मिन्स अपनी उपलब्दियों की द्वारा हमें प्राउड फील कराया है सानिया मिर्जा टैनिस प्लेयर हम लोग सानिया मिर्जा से पढ़ना सुरू करते हैं सानिया मिर्जा क्या है टैनिस प्लेयर सानिया मिर्जा इस इंडिया's best non-female sports person who has appeared in international tennis circuits with frequently impressive results सानिया मिर्जा भारत की best non-female sports person मतलब सबसे प्रसिद महिला खिलाडी है है न वो जानी मानी महिला खिलाडी है जो international tennis मतलब अंतरास्टी tennis के छेतर में प्रभावसाली result के साथ प्रस्तुत हुई है वो 6 साल की उम्र से tennis खेलना सुरू करती है और 2003 से वो professionally खेलना सुरू करती है professionally का मतलब क्या होता है वेवसाई किया पेशेवर तो वो पेशेवर खिलाडी 2003 में बनी having been trained by her father Shania won 10 singles and 13 doubles titles as a junior player अपने पिता के द्वारा training प्राप्त करने means परिसिच्छन प्राप्त करने के बाद Shania ने 10 singles और 13 doubles के खिताब junior खिलाडी के रूप में जीता था A mere 16 year old, Shania became the first Indian girl to win a Grand Salem in 2003 which she accomplished in doubles event at Wimbledon मादर 16 वर्स की उम्र में Shania 2003 में Grand Salem Award जीतने वाली पहली भारती महिला खिलाडी बनी जिसे उन्होंने Wimbledon के doubles के खेल में प्राप्त किया था C is highest ranked female player event from India reaching world number 27 in singles in 2007 वो इंडिया की highest rank वाली महिला खिलाडी है जो कि 2007 में singles यानि एकल में 27 number पर पहुची थी जो कि भारती टैनिस खिलाडी के लिए अब तक का सबसे उचा rank था In 2015, she became the first female Indian tennis player who gained the number one position in doubles उसके बाद 2015 में वो पहली भारती महिला खिलाडी बनी जिसने doubles के खेल में पत्थम स्थान मतलब first rank प्राप्त किया था A total of 14 medals add-ons her neck which includes 6 golds at 3 major multi-sport events namely the Asian Games, the Commonwealth Games and the Afro-Asian Games कुल 14 medals उनके गले का सोभा बढ़ाते हैं मतलब उन्हें कुल 14 medals मिले थे जिसमें से 6 gold हैं मतलब 6 स्वन पदक हैं जो कि उन्होंने 3 प्रमुक खेल आयजनों में जो कि Asian Games, Commonwealth Games और Afro-Asian Games में जीते हैं By the end of the year 2016, Shania has won a total of 41 WTA Women's Tennis Association and 4 ITF International Tennis Federation titles of her name 2016 के अन तक सान्या ने कुल 41 WTA means Women's Tennis Association और 4 ITF मतलब International Tennis Federation खिताब अपने नाम किया है Her success story is one which is driven by consistent passion, hard work, unseen commitment and dedication उनकी सफलता की कहानी एक ऐसी कहानी है जो कि खेल के प्रती, उनका जुनून, है ना उनकी कडी महनत और धिर्यस संकल्प, उनका जो पूरा समर्पन था अपने खेल के प्रती, है ना उसके द्वारा लिखी गई है A sports producer who began playing the sport at the age of 5, she has not ever missed her routine training sessions for 23 years उन्होंने 5 साल की उम्र से खेलना स्टार्ट किया था और 23 की उम्र तक नियमी ट्रेनिंग किया था है ना उनके जो नियमी ट्रेनिंग के जो रूल थे, जो नियम थे, ठीक है नियमी ट्रेनिंग में जो जाने के नियम थे, उनको एक भी बार नहीं तोड़ा Also her on determination and grit in the face of all adversity has gained her international recognition साथी साथ अपने संकल्प और विभीन विपरित परिसितियों का सामना करने का जो उनमें गुन था है ना उस गुन ने उनको अंतरास्तिय पहचान दिलाई है She is the UN Women's Goodwill Ambassador for South Asia वो दच्छीनेशिया के लिए UN Women's Goodwill Ambassador है Her name also features in one of the 50 heroes of Asia earliest released by Time magazine Time magazine के द्वारा जारी की गए Asia के 50 heroes के लिस्ट में है ना उस सुची में उनका भी नाम सामिल है Sanya was awarded the WTA Newcomer of the Year Arjun Award and Padmasri of her contributions to sports खेलों में उनके योगदान के लिए Sanya को WTA Newcomer of the Year Arjun Award तथा Padmasri Award से भी सम्मानित किया गया है Now comes Saina Nehwal Badminton Player Saina Nehwal is a badminton player from India who is among the world's top players in women's badminton Saina Nehwal भारत की एक मात्र ऐसी badminton player है मतलब ऐसी badminton खिलाडी है जो की महिला badminton में World की है ना विश्व की स्रेष्ट खिलाडियों में से एक है She was interested in badminton from an early age वो छोटी सी उम्र से ही badminton में interested थी मतलब वो badminton में रूची रखती थी In 2006, she came into the limelight as a teenager when she won the under-19 national championships वो 2006 में सुर्ख्यों में आई थी है ना जब उन्होंने under-19 राश्टीर चैंपियनशिप जीता था Saina, the former world number one, has won a number of championships and maintained her world ranking in the top 10 since 2009 दुनिया की number one खिलाडी रह चुकी Saina निहवाल ने कई पर्तियों की ताएं जीती है है ना और 2009 से विस्व ranking में top 10 में अपनी जगा को बनाए रखी है मतलब उन्होंने अपनी ranking को कायम रखा है She has won over 20 international titles which include 10 super series titles उन्होंने 20 international मतलब 20 अंतर राश्टी खिताब जीते हैं जिसमें की 10 super series भी सामिल है She is the only female player from India to achieve this feat या कमाल करने वाली वो एक मात्र भारतिये महिला खिलाडी है She has represented India three times in the Olympics winning bronze medal in her second appearance उन्होंने तीन बार ओलम्पिक में भारत का परतिनिरितू किया है means वो भारत की तरब से तीन बार खेली है और second time में उन्हें bronze medal मिला था Shaina is the only Indian to have won at least a medal in every badminton World Federation BWF major individual event namely the Olympics, the BWF World Championships and the BWF World Junior Championships Shaina एक मात्र भारती है जिन्होंने badminton World Federation हैना BWF की पर्मुख individual event में मतलब वैक्तिगत पर्तियस परधाओं में जैसे की Olympics BWF, WISW Championship और BWF, WISW Junior Championship में At least, हैना मतलब कम से कम एक पदक तो जरूर जीता है C is the first Indian badminton player to have won an Olympic medal वो भारत की पहली badminton player है हैना पहली badminton खिलाडी है जिन्होंने Olympic medal जीता है Till now, C has won 22 international titles as a senior professional and C 3 international titles as a junior including the Commonwealth Youth Games and World Junior Championship अब तक वो senior खिलाडी के रूप में 22 अंतरास्तिय खिताब और junior खिलाडी के रूप में 3 जिन्में की common youth games और visv junior champion से भी सामिल है हैना ये वो जीत चुकी है Saina is the proud recipient of Arjun Award, Rajiv Gandhi खेल Ratna Award and the prestigious Padma Bhushan Award Saina ने Arjun Award है ना और Rajiv Gandhi खेल Ratna Award और prestigious मतलब की परतिस्थित Padma Bhushan Award पाने का भी गौरव प्राप्त कर चुकी है कर फिता है